जिस राजा को मैं जानता हूँ उसके अंदर इतनी सहन शक्ति नहीं है उसके बदन को हाथ लगाते हैं पल भर में वो भूका शेर बन जाता है वैसा था राजा जस्ट लीव इंग अब मुश्किल है साथ तेरे बड़े बाप लोगों को इसके जिन्दगी कीमत चुका कर मैं यहाँ पर आया हूँ सुन चले दरा असली गुनेगार तक पहुँचने के लिए कभी कभार ऐसा करना पड़ता है कोई बात ने तुम जाओ मैं जानता हूं साथ इन्हीं लोगों ने सब कुछ करवाया है कोड तक वो लोग कहां पहुच बाते हैं लेकिन पुलिस हो गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं सब जरा रुको इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश कीन है तो तू जिन्दा नहीं बचेगा क्या समझा मेरा किसी से कोई भायर नहीं है मैं किस से शिकायत करूंगा हुम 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 यह उमारी पिछे को मारा है हुम हुम तुरे नहीं कहां देंकर गाड़ी चला रहा है हुम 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 MPH नहीं हुम हुम एनोने कहर लिया हमे वाल शचछी कि पहुरूदी पुछी पहुरूटदी प्वशिट प्वश्यू युशा भुशा कर दो डर ना मत तर्द अपने आपको पीटी उशा समझ कर मेरे पीछे होलो बागो ठ उêu कमेचर आपको जगा मेरे तर्द झा में अब को सबसुhalच पीशे हुआ हाओपा आप עर्दky! का जह को अगे हैं का था टा फ lei प्योंग प्रश थन जड़ का हम मेने जड़ाच है का जड़ हैं हैं वर फाम किल बांव हैं हैं ढए मँ अप जड़ गा हुआ ताया हुआ। ओरियक टाया हुआ! ए़ंग एपस! बढ़ें, ठाया हुआ। पहुआ फसुड़ा अपस! रोच्छी रौच्छीर याज़। और सु्छीरियो está जर दो है जो पाइटे एंक झाने के रागते हैं कि लोटता हुआ। कि लगजांगी थalnızा उंकि आंडने एिए भी लॉटता हुआ। प्रच्छ चाहँ जड़ाचा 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 कि अढ़कों हुआई आटाइ שयु आट, वटमा कु wüncomb कि झालोगां और वो सुछ आटा, वो सांग र entered टो कि प उपनों में भो हुआई, pasture हुआल необходимо कि बेड़र नंड्टここ हुआई आटा अजब हुआ बड़ा हुआ। अप मुआशकी बड़ा हुआ। अमेड भूझ गया! झाओ कर दो फ्लेशं झाओ कर दो गोटाद कर दो झाओ कर दो झाओ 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 झाल झाल चलो उतरने वाले जल्दी से आके आजाओ चलो चलो जल्दी से चलो आओ जल्दी से कन्ड़िज आया क्या विज आएगा तो बता दूंगा कि आगे बोलो कैसे लोग हैं जिनें इतना भी ख्याल नहीं रहता कि महिला सीट पर बैठे हैं अब यह विचारी कैसे सफर करें और भाई साब यह महिला सीट है इने बैठने दीजिए लीडिस सीट खाले करो जल्दी से चलो तुनों पिछाज़ो आप लोग बैठो और कोई बागी डिकेट अब भाई साब प्रिज आएगा तो पताना और कोई बागी यहां पर नहां जाना है एक शास्त्री नगर्दी तुझे क्या तकलीपे चुप रहा ना होश्यार बनेगा ना तो यहीं ना मर्द बनादेंगा चल पिछे चल बाद में देखूंगा तुम अनिल वर्मा कुमार अनिल वर्मा की पैसा देता हो कंड़क्टर साब ब्रिज आएगा तो बताईएगा मैं इधर नया हूँ कहां से आये हो महादेवपूर से तो ब्रिज के पास कौन रहता है मेरी जीजा वहाँ के पेट्रोल पंप के मैनेजर है पेट्रोल पंप के अज़े ही वह रहते हैं वहाँ चाल हो गये उनसे मिले हुए अचानक ही उन्होंने चिठ्छे लिख कर मुझे बुलाया था तो मना कैसे करता बाइसा ब्रिज आया क्या तो गया अगले स्टॉप पे उतर जाने लोको पताया था ना मुझे ब्रिज उतरना है मुझे पते उत कर दो कर दो करें गई पीछे ले अगया तो अगया तो बाते करो गे ना तो दांत तोड़के रख दूंगी अरे यह तो एक लेंदेन है और एक मेरे पास जितना पैसा है सब दे दूंगा देखो मैं अपनी वादे से फिरता नहीं हूं जब यह तो बुछ से बुरा कोई नी होगा वहां पर जगा ज़रा देख कर तो यह तो रोस की भी मारी है आप अंदर जाओ मैं देखता हूं क्या हुआ यह फाल तो बाते कर रहा है अरे काम की बात कर रहा है इस्जत से यहां से निकल जा जिन्दगी पर अफसोस करेगा समझा क्या कर लेगा मैं यह लिजे इससे मुझे मारिये मारिये तो बारा अनिल पर्मा को याद रखना राज क्या जा मुझे मारे बगड़ तो उस तक नहीं पूसकता समझा काने तु मैं गरीब नौकार हूं पेट पालने के लिए शेकर भाईया के डाबे पे काम करता हूं मैं तो लफड़ा क्यों कर रहा है कोई लफड़ा नहीं है उसे देखिए वो कह रहा उसे पेट्रॉल नहीं कुछ और चाहिए कान है तु तु कान है बे बताओ मैं तुझे कान हुँ मैं जल बैट गाड़ी में चल निकल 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 या ते लग्यों की बेज़ती बरतार्श नहीं करता मैं ये मुझे नहीं मालू हूं तुम्हारा नाम क्या है रमा रमा रेश्मा अच्छा नाम है तुम्हारा नाम क्या है तुलसी तुला तुलसी ये भी अच्छा है शादी शुदा हो नहीं कब तक ऐसे कुवारी रहोगी शादी करके घर बसाने के रादा नहीं है क्या एलो आप कौन है मैंने पहचाना नहीं अनिल वर्मा कुमार अनिल वर्मा चुटकी बहन कैसी हो चुटकी क्यों डिदी बड़ी मा की बेटे हैं इसकी इसके बच्चे हो जाएं फिर भी मेरे लिए चुटी बहन चुटकी रहेगी तो अब समझा मैं कि तुम काऊना गुडिया कहाँ है स्कूल जाने की तैयारी होड़ी अंदर चलिए आए ना जरा सुन तो कि तुम्हारी सेहत बहुत ज्यादा गिर गई है थोड़ा पॉष्टिक आहां खाया कुरू लगता है बहुत दिनों के नहीं तो में ज़गा अगे सब्सक्राइब की अगया इतनी बड़ी हो गई है तक तुमारा नाम क्या है तुरगा इसके नाम क्या है तरह बच्ची को समाल कर ले कर जाना कर दें गलती करने के लिए था गलती करने के बाद मारने से क्या फाइदा यह पार्टी मेरे क्राम के लाइक ही है क्या बोला तू चली आपको एक स्ट्रॉंग चाय पिता अनिल चायने पिता मलाई वाला दूद्ध पिता है रम मिलाकर और सुन चुटके पूरा शरीर दुख र शेकर तो इसे इतनी नफरत करते हैं कि गुस्ते से लाल पीले हो जाएंगे मेरी बेठी यहां पढ़ती है आज उसके स्कूल का बार्शी कुछ सब प्रोग्राम है इसलिए उसे लेने आया होगा है इस संगीत की प्रोग्राम में पहला स्धांजी से मिला है उसका नाम है दुर्गा जिसने सब का मन मुह लिया आज प्राइस रिस्ट्रिप्यूशन के लिए हमारे आज की माननी आती थी आदर्नीय तमिलनाडु के चीज सेकेटरी महेंद्र वर्मा जी की धरम पत्नी श्रीमत विद्ध्या लक्षमी जी क्रिप्या स्टेज पर आएउ थेंक यू कुंग्राचुलेशन्स थेंक यू मैम वेरी बहुत सुरी बी तुम्हें ये गाना किसा सिफाना पापा ने वो यहीं पर है कहां पर अभी तो यहीं पर थें ओ कोई बात नहीं अच्छ बाइ बाइ पापा देखो ये मुझे मिला है आप साफ आप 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 मौसे जी जी ये बार कितना कुड़ा और कच्रा बिखरा बड़ा इन्हें साफ करवा देती तरिफ खाना पका कर देना ही काफी नहीं होता आस पास के एरिया में साफ सफाई होगी तो लोगों को अच्छा लगेगा समझ गई हाँ इतनी बार काया कि यहां पोस्टर वागेरे मत लगवाओ पर कोई मानता ही नहीं है वो के दार कहां चलागी लगता है कहीं भार गया है मम्मी यह दोनों मुझे मिले मेरा बेट्टा वेरी गोड जरा मेरे टावल देदेना में आने जा रहा हूं अनिल भाई आये हैं अनिल भाई इस लिए पता नहीं कह रहे थे जीजा जीने बुलाया है जीजू ने कौन जीजू मुझे तो उसकी सूरत देखते ही चड़ा आती कोई पुलिस केस हुआ होगा या फिर पैसों की जरूरत होगी देखना दुरका बहुत ही नाराज है क्यों उसने आपको स्टेज से देखा और आप स्टेज पे गए नहीं मैं आचानक स्टेज पर कैसे चला जाता लोगों को बुरा लग सकता था तुम हमेशा अपने आपको इतना चोटा क्यों समझते हो शेखर इतना कॉंप्लेक्स अच्छा नहीं है कि बच्ची वहां पर है उसे खाना दे दो अभी देती हूं राधा वो क्या है कि बच्ची को प्राइस देने के लिए आती थी बनकर जो वी आई पी आई थी वो हमारे गाउं की विद्या लक्षम थी मेरे माता पिता की देहांत के बाद मैं उन्हीं के घर पर पड़ा हम दोनों एक ही क्लास में पढ़ते थे हम दोनों सगे भाई बेहन की तरह थे एक पाक रिष्टा था हमारे बीच मगर गाउं वालों ने इस रिष्टे को बदनाम किये तोहमत लगाई हम पर और घर वाल इसलिए मैं बहा नहीं किया मैंने तुमसे पूछा इसलिए तुम्हें बुरा लगा ना हरे नहीं सबका खाना तेयार हो गया है नजर मत चुराइए ऐसा कुछ नहीं हो रहा है हर काम के लिए एक वाग्त होता है समझे ये ये पराठा और चिकर लिए ये लेजिए छे पराठा रिख जिकर अगे अगे श्टाप ये रोख दो राइशा मेरे पैसे केतना हुआ रुपे केदार मेरे पस पांसो का नोट है चाहर सो रुपे वापस दे हाँ एक दो तीन चार ठीक है जा अरे भाई साब भाड़ा जा ओटो का भाड़ा तेरे आटो का भाड़ा वह सो रुपे इसने पांसो दिया और चार सो तुने मुझे वापस दिया तो अब बागी क्या है चलिकर अब हिसाब बराबर हो आना फिर क्या बोलता है हिसाब नहीं आता क्या तुझे उन सो रुपे भाड़ा उसने पांसो रुपे दिये चार सो रुपे मैंने वापस दिये बिल्कुल सही है यार बेकार में दिमाग खरब कर रहा है के दार कहां गया था तो वह क्या है कि भाई साब को घुमाने किया था कल से काम पर आने की जरुवत मैं भूका मर जाओंगा समझा की जमाली तुरो तुम ठीक ठाक बात कर लेते हो इसलिए तुम्हें रखा हुआ लेकिन जरूवत की वक्त मौजूद नहीं रोगे तो तुम प्रोसेश्शन प्रोसेशन प्रोसेशन माले एक से पढ़ी है प्यारे साले साब आपका जीजा यह चेठी मैंने नहीं लिगी और यह मेरे हैंड रैटिंग नहीं मुझे किसी तरह के प्रोटेक्शन की जरूवत नहीं है क्यूंकि मैं तुम्हारी तरह किसी से लड़ाई मेरा प्रोड्राम देख लो की जाना है ठेक इगा कि एगार प्रोडेग्शन अपने प्रोगर्राम के लिए प्रोटेक्शन साज बता यह चठी तुने ही लिख़ी है मैं नहीं मैं अृप्रोग्राम करते हूं हमेशा मार खाके लोडता हूँ अब मार खांगा तो मर जाओंगा मालिक इसलिए अपने प्रटेक्शन के लिए गुंडे की जरूरत थी तभी मौसी जी से मुझे पता चला कि दीदी के परिवार में एक बहुत ही मजबूत गुंडा है जब अपने ही परिवार में इतना अब कोई चिंता नहीं पैसे तो तू देगा ना मैं दो मसाला डोसा बनाओ जीजा जी मैं यहां कुछ दिन और रहूंगा हमें इस धाबे को और अच्छा बनाना है लेकिन ऐसे बुड़ियों को यहां से निकालना होगा चाल कौन है यहां बुड़ी तू कौन था जबाने बढ़ाया मोसी बोलने वाला आप पहां पर चली अजकल के मर्दों से जादा काम करने के इस बुड़िया को यहां रसोई से निकाल कर बाहर हाथ दुलाने के लिए खड़ा करेंगे तो यहां आने वाले सभी लोग खुश हो जाएंगे सही है ना अनिल भाई आप चाहते क्य होंगा बेकार में बखबख कर रहा है अरे क्या है आपका असली रूप हां आज तक आपने किसी को एक थपड़ भी नहीं मारा है और अनिल भाईया को अपना असली रूप दिखाने की बात कर रही है चल लाए मासी आप सो जाईए ठीक है गुडिया सो गई क्या बदमाश कहीं की पापा कहा है पापा को होटल बन करना है स्वामी को श्लोक सुमा कर सुला दिया और आज का हिसा पुरा करके टेबल पर रख दिया है अब मैं जाओं क्या रात को रिहर्सल है मालिक तुबह जल्दी आना देर मत करना काने में क्या है अरे साब होटल तो बंद हो चुका है बाहर डीएसपी साब बैठे है ना मत बोल चपाती और चिकन करी बना कर दे सकता हूं लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा चलेगा ज्यादा लेट मत करना राधा दो सोड़ा ले रहा हूं जी राधा जी ज़र आटा लेकर आना अहां सर खाना तैयार है काम वाले सब चले गए आप हैं इसलिए मैंने मैंने तुम्हें कहीं देखा है यह मेरी घरवाली है अरे जरा रुको तो हम पहले भी एक दूसरे से मिले हैं हम तुम कहां की रहने वाली हो चितूर ओ चितूर गाउं की रहने वाली हो अब समझ में आया तुम वो पीपल के पास रहने वाले गंगाधर की बेटी हो न राधा तेरा बाप मर गया क्या तरब बहुत बढ़िया चल रहा होगा तेरा ये बिजनेस कितने साल से यहां सेटल हो चे साल हो गया तेरे भाई अनिल के बारे में कोई ख़बर है क्या तुझे नहीं तु जान तो वो फाइल क्लोज हो जाती इसनो इसका बाप है न वो गंगाधर अपनी राजनीती की पहुंच का इस्तेमाल करके केस को दवाने में काम्याब हो गया था सर जी भगवान के लिए हमें परिशान मत कीजिए क्या तु जानता है इसका खांदान कितना महान है पता है सर आप अब इसके भाई को पकड़ने के लिए इसके घर आकर इनको परेशान करते थे तभी हमारी शादी हुई थी सर आप हमें भी उसी तरह परेशान करेंगे तो उपर तक जाकर आपकी शिकायत करनी पड़ेगी चुप रासकल मुझे डरा रहा है इसकी और काई शिकायत करेगा तू हाँ हाथ बंत लगा है तो क्या कर लेगा हाथ लगा है तो काट कर रख दूंगा जुप रही है मेरी बहेंग को शराब पीकर छेड़ रहा था अगर यह शिकायत कर दी ना तो वर्दी उतर जाएगी इस सब करने की क्या जरूर थी जू मैं तुम्हारी जगे होता ना तो यह पुलिस वाला इतिन देर जिन्दा नहीं रहता ए चुटकी तेरा यह पती तो औरतों से भी ज्यादा गया गुज़रा है अपने घर की इज़द भी ने बचा सकता यह तो बाकी सरदर्द हो गया है मानता हूँ अनिल ने हमारी फेवर की लेकिन अफसों से कि वो पुलिस से उलजाए उसके लिए तुम क्यों रो रही है तुम जिन्दगी में हमेशा आसुबहती आ रही है हमारे परिवार में क्रिमिनल पैदा हो गया तो उसमें हमारी क्या गया ख़ाती जो होगा देखा जाएगा परिशान मतो एको एक बोरी गयों एक बोरी गयों मूंग्लिको 5 kg 5 kg गिलानारियल 15 kg 15 kg चावली 15 kg 15 kg पोहा 5 kg 5 kg और और बोल ये जहाए अरे गया दे ये क्या लिखा तुने शेकर बच्ची कहीं नजर नहीं आरे कहीं दिखाई नहीं देरे हुआ पारू के साथ कहीं खेल रही होगी वो पारू के साथ नहीं है में देख कर आरी हूँ कहां चले गई वो तो फिर कहां कई होग curryya तम्हाल के उतरना बिटा हम लोग ज़रा घूमने के लिए गया थे जीजू गाड़ी बहुत अच्छी है लेकिन चाबी तो मेरे पास है बिना चाबी के गाड़ी स्टार्ट करने में माहिर हूं है इसका मतलब तुम गाड़ी उडाने का भी काम करते हैं तीन साल हो गए उस काम को छोड़े हुए मेरी गुडिया बहुत होश्यार है आप चुप क्यों हो जीजू गाली देना है तो दे दो अगर मैं पहले वाला आनिल होता तो गाड़ी लेकर कपका भाग गया होता तो गाड़ी में चलना जीजू बाजार जाना है आज मैं आपको बढ़िया माल है ऐसे क्या देख रहे हो अच्छा माल होगा तो अच्छा ही कहेंगे ना अलो जल्दी पैक करो भाई सुधाकर यह सामाह जल्दी निकालो ओ लिस्ट दीजिए किदर लिस्ट दो जे अनिल बहीं यह कहां गया हमारा आदमी है जल्दी दे दो जे पिछली बार जो ले गया तो खराब था इस बार अजया चाहिए चोटे पीछले बार जो दिया था सब पिछले बार से इस बहुत अच्छा है थीचक थीच जल्दी गरो अरुब कि इस बाजार में सारे बाहर के लोग है काम करने के लिए आते हैं और यहां के मालिक बन जाते हैं देखो यह मुल्क सभी का है कोई कहीं भी आ जा सकता और कारोबार कर सकता है ऐसा मालिक बिल्कुल प्रिश्ट प्रेट्टूर्ड पंप का मैनेजर तुई है ना जी हां कहिए काम करने वाली लड़की सासी मदाख कर लिया तो गुंडों से पिटवाया मुझे अब पूछना नहीं है साथ जो लफड़ा है अनिल के साथ ही खतम करना पड़ेगा एसे तो अधर जल्दी करो अच्छा तुम क्या देख रहो इनने नहीं चुड़ाएंगे तो खुन खराब को सकता है उनके लफड़े को निको निपटने तो तुम लिस्ट में देखो क्या है और क्या क्या नहीं हिये chronique अज्चिक के अंचिक के अज्चिक जोङे अज्चिक से फ मिद समयरोग तोबकर अज्चिक के अज्चिक के अन। अरे जीजू आप मुझे यहां अकेले ही छोड़ कर जा रहे हैं मैंने आपकी विज़े से तो पंगा लिया मैंने किसी को पंगा करने को नहीं कहा था जिसने शुरू किया वही खतम करें तो अच्छा है यह तो साल भर का राशन लग रहा है यह हमारा चार दिन का राशन पानी है जाने और आने की गाड़ियां जब आती है तो हमारे धाबे में जगे नहीं मिलती और जब भी सिकंदर भाई की लॉरी आती है ना तो फिर नाच गाना धमाल पूछो मत भाई लो खतम लास्क पैग है दोनों आधी आधी पियेंगे पिये लो पहले तुम डखारो वह कौन है वह सिकंदर भाई और हमारे मालिक वह दोनों की दोस्ति भीना अजीव सी है हमारे मालिक गाओं की भाषा बोलते हैं और सिकंदर भाई मुंबाईया लैंग्वेज एक दूत्रे को समझने में टाइम लगता है इनका ऐसे ही चलता है दरशाल इसे कहते हैं असली द दोस्ति हमारे में सिकंदर भाई भी शरीफ आदमी है वो में चारे गाड़ी चलाते हैं अग्वान इन दोनों की दोस्ति आइसे ही रखे है हमारे मुडिया सो गई कपकी सो गई खाना भी खा लिया अरे क्या कर दिया भाई शाले कहा कहा देख दागधा दिखने की नहीं है भाई साब गारी है रस्तेपर चलेगी तो कहीं न हो तखराnapी सकती है आप पर तुम इतना ज्यादा एकुद मतोस सब सॉल्भ हो जाएगा एकशा करेगा तिरसा चोटा गाड़ीं यहां लैंड पड़ेगा जाना तो पड़े गई इतना बड़ा गाड़ी रिवर्स हो रखता तुमको दिखता नहीं क्या अंदेवा गाड़ी का नमबर नोट करो और पुलीस को बलाओ जी जो दिन जेल में रहेंगे तो दिमाग ठेकाने आ जाएगा अरे भाई पुलीस की क्या जरूरत है अरे गाड़ियां आफस में लगी है थोड़ा सा एक्सिदेंट हुआ और क्या हुआ हुआ है अनिल अश्पास कोई हास्पिटल ले तुरे क्या कर दिया है तो नहीं है एल्प करो जल्दी या जदी अरे जाने तो भाई तो आप मर्द हो अनिल तुम्हें बीच में आने की क्या जरूरत ही यह उन दोनों का प्रॉब्लम था आपस में सुल्जा लेते इसमें मैंने घलत क्या किया सिकंदर भाई मेरा नहीं आपका दोस्त है कुछ भी हो पुलिस केस तो हो गई अगर वो मर्ग अगर जा रहा है पीने कहीं नहीं जा रहा मैं यह लफड़ा मैंने किया है न तो मैं इसे खदम करके जाओंगा इनसान का जीना हराम करने के लिए तुम्हारे और कितने रिष्टदार है कि छुटकी कि अरे कौन से जंगल से पकड़ कर लाई है तुई से मर्द के नाम पर कलंख है कि अधिया प्यारे जीजु मैं यहां से जा रहा हूं बरसों में जेल की हवा खा चुका हूं अब मैं वहां जाकर और नहीं सरना चाहता मुझसे जरा भी प्यार है तो मेरा गुनाह तुम अपने सिर पर लेकर मेरा साथ दो तुम्हारी बच्ची को मैं अपनी बच्ची की तरह और तुम्हारी बीवी को अपनी सगी बहन की तरह मानता हूँ तुम सभी लोग मेरे दिल में थे और हमेशा रहोगे पुलिस का लफ़ड़ा खत्म होने के बाद मैं वापस लोटाओंगा आपका साला अनिल वर्मा यह लोग तो फिर से आ गए जीजू जीजू या है कल राच जिसे मैंने मारा था फिर से आ जाया है जल्दी आ आओ वो देख वो ही है ना जीजू वो मरा नहीं है अरे यह तो किसी और को भी साथ मिला है बोलोग यहां क्यों आयो होगे बदला लेने के लिए जिस तरीके से उंगली दिखा कर इशारा कर रहा था मतलब पुलिस में शिकायद नहीं किया है वैसे यह लोग कभी भी हमला कर सकते हैं वोश्यार रहना होगा इनसे जीजू, जीजू इरादा नेक है तारा इलजाम मेरे सर पे मड़के खुद भागने की तैयारी में था अरे नहीं नहीं, मैं तो आपको एपरिल फूल बना रहा था सच में, वो भी सप्टिम्बर में क्या हो रही जी, तुम्हारा भाई मेरी गर्दन फसाना चाहता है अरे तू सीरियस मत हो, मैं मजाग कर रहा था, जीजू से ये दुनिया गोल गोल है ये सब देखना मुझे बहुत अच्छा लगता है तुम्हें ये सब काम आता है? आता तो है, लेकिन गाय भैसूं की दुलत्ती से मुझे डर लगता है इसी की वज़े से मैं इस काम में हाथ नहीं डालता है हाई नाना जी, नाना जी कौन है ये, नाना की प्यारी लाडली, नाना जी ने अपनी लाडली के लिए तोफ़ाल आया है वाव चॉकलेट, शेकर सुनिये, नाना जी आया है मौसा जी जीजू, सफेज शट मिलेगी अलबारी में ले लो जट मिली? हाँ, मिल गई दोती है क्या जीजू? वो देख वाँ सुख रही अरे नाना जी केदार, ये जीप में जो सामान है उसे अंदर है अरे समल के भागो मत अरे, धेर सारा सामान लिया है ये हमारे ही बाग के केले है इसे पका कर खाना पैर लागू मौसा जी तू यहां क्या कर रहा है? काशी दर्शन के लिए जा रहा हूं मौसा जी काशी जा रहा है? काशी से तो हमारा सदा के लिए रिष्टा जुड़ा है न? मौसी जी की अस्थियों को मैंने बहाँ विसर्जन करने के लिए सोचा था लेकिन उस समय तो किसमत ही खराब थी मेरे क्या? गुडिया, केदार, मैं सहता करूँ क्या? ये जहां कब आया? पुरा एक अफ़ता हो गया? मेरा लड़का इसी के सोहबत में रहकर भी गड़ गया है मौसा जी मैं पहले वाला अनिल नहीं रहा मुझे तेरी बातों पर विश्वास नहीं है मौसा जी, एक ढकाए थी आगे चलकर वालमी की बनाना उसी ने राम सिता की कहानी रामैन में लिखी की नहीं काली भी किसी से कुछ कम नहीं थे लेकिन जब दास बने तो कितने मशूर हुए वो तो उसी तरह मैं भी वो अनिल नहीं रहा कुमार अनिल हो गया हूँ बंभोले, शिव, शंभू सच में तु बहुत बदल गया है अनि हाँ अब तो आपको विश्वास हो गया ना मौसा जी कि मैं वो पहले वाला अनिल बिलकुल नहीं रहा हूँ इसके अंदर सच मुछ ऐसा बदलावाया है क्या नाना जी आप यहां कुछ दिन वहकर ही जाएंगे ना यही इरादा है यहां का हिसाब किताब देख कर ईजाओंगा अरहाँ कि शकती और नाट देवता की मडी की जमक से ही इस गाउं को नाट पंचमी गाउं के नामसे गाना जाता है और आज माट पंचमी का उत्सम और इस खुशी के अउसर पर मैं आक के सामने प्रोग्राम करूंगा कुछ फिल्मी कलाकारों को आपके सामने पेश करता हूं सबसे पहले मल्यालम के सुपरस्टार मोहनलाल जी को आएए देखते हैं उनकी एक जला अब हमारे फिल्म जगत के सुपरस्टार आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं मेगा इस्टार ममूटी अब देखिए उनकी एक जला किसी ने जूझा किया तो नो जिस्म रहेगा ना खोब लिए समझ गया ना अब उठी का नाम तो सुनाई होगा थैंक्यू थैंक्यू अब आ रहे हैं हमारे इंडस्ट्री के कभी राज कहलाने वाले जैश थैंक्यू थैंक्यू अब आ रहे हैं हमारे फिल्म के कॉमेडी स्टार मिस्टर जग्दीश आप देखिए उनकी एक जबार जीचा इतरा है हमने जिसको पीटा था हूँ आया है हमने हो देखो जान बचाने तो भागो यहां से अब आ रहे हैं सुल्तान सल्मार थैंक्यू नогन में रहे हैं जार है। झाल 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 इसे इस तरह क्यों मार रहे हैं आप लो जो भी प्रॉब्लम हैं आम बाच्ची से सुझा सकते हैं अने रखो वो लोग अभी तक आये क्यों नहीं फंक्शन को बीच में छोड़ कहां चले गाये थे हम लोग हम लोग चाय पीने गये थे तुम लोग बाहर क्यों खड़े हैं शेखर कुछ न कुछ तो लफड़ा है सोचा तुम्हारे आने के बाद अंदर जाएंगे दर्वाजी की कड़ी टूटी हुई है लगता है कोई अंदर गुज क्या है यह किसका काम हो सकता है यह चोरों का ही काम होगा अक्सर इस तरह कुंडी तोड़कर चोरी करते हैं शेखर संबहल के जाना यहां रखा हुआ पैसा खैब है पंप का पैसा था अब मैं सेट को क्या जवाब दूगा भरोसा हो गया ना घर में चोरी हुई है यह लो वहां से निकाल कर चावल के डबे में रख दिये थे मैंने चावल के डिबे में चोर का बाप भी मा नहीं पहुश सकता है क्या दिमाग पाया है चुटकी ने लगता है किसी ने घर की तलाशी लिए सईये क्थ बहु कल हमें पुरी में कंप्लेंट निख्वानी चाहिए सइये सब्साइए क्या किस लिए है जब हमारा को चोरी ही नहीं हुआ तो फिर पुलिस टेशन किसली है चोर नहीं मिला तो कंप्लेंट वाले को ही चोर बनाकर अंदर डाल देते हैं पुलिस वाले जो भी हो सुबहा होने दीजे फिर सोचेंगे क्या करना है किस्मत अच्छी है जो 32 दांट मिले हैं वरना मसूड़ा ही छिल जाता जीजू वो देखो पुलिस की गाड़ी आकर रुकी है देखो उनके इधर आने से पहले मैं भाग जाऊँगा तुमको भी साथ भागना है तो आ जाना तेरे साथ मैं क्यो भागू लो कर लो बात कल हम दोनों के लफड़े में एक आन्मी लुड़का था कि नहीं क्या का हम लोग दोनों पुलिस है अगड़ो असको वो किस लिए भागा पता नहीं सर भाग कर कहा गया मैं नहीं जानता था पता नहीं है हम लोग सोच ही रहे थे आपके पास आकर कंप्लेन लिखाने के लिए कंगाधर तुम यहां पर हो ओ अपनी बेटी का हाल चाल पूछने आये हो तो फिर वो कहा है लगता है एक बार फिर हमें मिलना पड़ेगा क्यों गंगाधर तुमारे बेटे के बारे में कोई खबर है नहीं अभी तुमने कहा था कि तुम्हें कोई कंप्लेंट नहीं है कल रात को यहाँ पर एक चोर आया था सर रादेश्वाम इनकी कंप्लेंट कहाया लेख लो मिला गया रहत तो बागया सिर्डाब कि वो आये का यहा नहीं सिधा पुलिस्टेशन में आयेगा है कि नहीं कै adviser मेरा गुनाह क्या है यह सब तुम्हें पुली स्टेशन में बता देंगे चलो रहे क्या उसने क्या गुनाह किया है तुमसे ही क्या रहा हूं गारी में बैठ बैठ ना पापा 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 तुम यही पर बैठो बेटी मैं छोड़ा कर लाता हूं मेरे ख्याल से इस नाम का कोई आदमी अरश नहीं हुआ है डियस पी साहब एंटी क्राइम एक्सकॉर्ट में होने को जैसे शायद एक केस वहां दर्जुआ होगा आप अपना क्रिम्ट्रेंड लिखवा दीजिए नमस्ते राज शेखर आपका दामाद है क्या हां सर शादी को क किसी क्रिमिनल केस में कभी कहीं फसा था क्या नहीं सर मेरे दामाद तो इतने सीधे हैं कि कभी एक चींठी को भी नहीं मारा ठीक है मैं इंक्वारी करता हूँ इस सब सच है उन मुंबई वालों से लफड़ा मैंने नहीं किया अनिल ने किया था वो वह भी उस ने जान बुझकर नहीं ज़दबात में अकर किया था तु सच कह रहा है मुंबई वालों से त्रह न देना नहीं है नहीं सर तु लेफ्ट हेंडर है क्या सर लिखने पढ़ने का काम बायाँ से करता है क्या यह नहीं सर मतलब तू नहीं जानता कि लेफ्ट राइट क्या होता है अपना नाम और पता इसमें लिख दे कि मुंबई में कितने सालों तक था मैं मुंबई कभी नहीं किया सर पाकिस्तानी टेररिस्ट से तुम्हारा क्या लेना देना है टेरिस्ट से यह आप कैसी बातें कर रहें अबे तेरी कि मुंबई में रहता था ना टेररिस्ट लोगों से तेरा संबंद भी था अब यह सच्छाई तेरे मूँ से होगलवाऊंगा सेर क्या है वी गौट इस इन्वेस्टिकेशन रिपूर्ट सर इसमें लिखा यह केरला से बाहर गया है यह भी लिखा है यह कुछ दिनों के लिए अपने परस्नों काम से बाहर गया है क्या है I am Ahamashah हाँ, sorry मुझे लगता है यह वो नहीं है जिसकी तलाश आपको है I want to see him Yes, it's him यह है वो फाइल जिससे हमने शहर से ढूण निकाला है आप तहाएं तो देख सकते हैं पोलिस रिकॉर्ड में दो हजार पांच नौवंबर 25 को राजा पुलिस इंकाउंटर में मारा जा चुका है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में उसकी बॉड़ी से मिला था 30 बुलेट एक तम एक जैसे दो लोग आई काउंट बिलिव इस एनिवे आई वांट टॉक तो हैं रुके अस्टिडी में कहीं कुछ उचनीच हो गई तो कैसे पूश्टाच करना चाहिए ये पूलिस से बहतर मैं जानता हूँ कि अच्छा मैंने आपको पैचाना नहीं तुम मुझे इतनी जल्दी भूल नहीं सकती हो मैं आपको नहीं जानता है तुम मुझे जानता है और मैं तुझे छालेज छालेज कहालेद आप हैं है पर पर है आप है है I am really sorry ये वो नहीं है जिस राजा को मैं जानता हूं उसके अंदर इतनी सहंद शक्ति नहीं है उसके बदन को हात लगाते ही पल भर में वो भूका शेर बन जाता है वैसा ता राजा अब मुश्किल है साथ तेरे बड़े बाप लोगों को इसके जिन्दगी किमत चुका कर मैं यहाँ पे आया हूँ सुन चले दरा असली गुनेगार तक पहुँचने के लिए कभी कभार ऐसा करना पड़ता है कोई बात ने तुम जाओ मैं जानता हूं साथ पहुच बाते हैं लेकिन पुलिस हो कानोन हो गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं सब धरा रुको कि इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश की नहीं तो तु जिन्दा नहीं बचेगा क्या समझा मेरा किसी से कोई भैर नहीं है मैं किस से शिकायत करूँगा पापा पापा किया हुआ जी अरे कुछ नहीं हुआ पुलिस वालों को खलत फेमी हुई थी उन्हें पता चला कि मैं बेगुना हूँ तो मुझे यहां तक छोड़ने आए है ना सर एक मिनट रूकिये सर आप मेरे सगे बेटे के साथ ऐसा सलूक करते तो शायद मैं बरदास्त कर लेता क्योंक में ही भगवान ने मुझे शेखर जैसा शरीप दामाद दिया इसने क्या गुनाह किया जो आप ले गए जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है गुडिया तुम सोही क्यों नहीं पापा डर लग रहा है किस बात का डर बेटा इस से पुलिस वाले आए तो अब कभी पुलिस नहीं आईगी तुम सोचा बेटा तुम रोकर इस वाल डरा है तुम रोकर इस वाल डरा रही हो किम से पहले ही का था कि मेरे पीछे भाग लो मैं तो बच गया समझ गया पुलिस की जात कैसी होती है कौन है शेखर बेटा मौसा आप गया नहीं तो अभी तक यही है कल भाग यहां से अरे रुकी है बेटा खांदान को बरबाद करने वाला आसूर है यह ऐसा मैंने क्या किया तेरी संगत में रहकर मेरा बेटा बरबाद हो गया उससे तेरा जी नहीं भड़ा तो मेरी बेटी का घर बरबाद करने आया मैं तो यहां जी जो और बच्ची से मिलने आया था अगर मुझसे किसी को तकलीफ है तो मैं चला जाता हूं कल सुबह पहली बस से चला जाओंगा अभी क्या भी जा नहीं बाबुजी आया है तो रहने दीजे किसी को आधी रात को घर से बाहर निकालना अच्छी बात नहीं सुन छुटकी कुछ खाने पीनी के लिए बचा है तो देना बहुत जोर से भूख लगी है हुआ कर दो कर दो जो विल कर दो जो कर दो घू ब खुर। कर दो एका ड़ खू बदो जो जो कर दो जो ऊजसे लिगा भाफ। पालाब बाबा भाफ भाफ जो भाफ। अपको अजयू है लिए लिए अट्याओती जँ अफ़ जए भी आपर अ़ लाड़ जाँ अबिता है उपको जपको लिए भी आयुड़ चन्हाँ हम चारी लिए चाल पुब पुब जो जज बड़ साहां को कर डंँ ज हम लोग जा रहे हैं रेस्टरांट में आने के बाद शुरू करोंगा यह तूटे-फुटे कांच का कुछ कर देंगा कल सुबा नाय मैनेजर चार्च ने लेगा ठीक है कि मुझे क्या करना है जीजू गाड़े निकाला है कि मेरे यहां आने से ही सब लफ़ला हुआ कल रात वो लोग मारने ही आये थे जीजू तुम मुझे पुलिस के हवाले करते हो तुम सेफ हो जाओगी जेल में रहा तो मैं भी सेफ रोंगे हुआ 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 है बाबुजी में चलता हुँ कहां जा रहे हो हमारे सेट का कमिशनर से अच्छा रिष्टा है उन्होंने का के वह बात करेंगे इसलिए पर में मिलकर आथा शाम को जल्दी आ जाना आ जाओं जीजू तो जरूर आएंगे चुटकी पर मेरा कोई भरोसा नहीं हाँ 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 अ हाँ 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 है यह अमारे पिछे को मारा है गहाँ देंकर गाड़ी चला रहा है कर दो कर दो झाल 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 कि अपने आपको पीटी उसा समझ कर मेरे पीछे हो लो भागो खुछ समझ कर महाद आपको भीए कर माद एकि भागो खुछ समझ कर मेरे लुछ समझ कर चुछ खुछ सम帶 मादश कर एकि अके अया एढ कर दो आब हैं, उह एए राचा है, आहा है कि आचा है, आहा है, आहा है, आहा हैं आहा है. टिल्गा डिल्टार हाट थीम्प खर दोड से देखा, भन थिल्टार हा उुआवाट कि भ bao वूब डफज माझो coming कि भी जिला खर लुड़ दें पेंस फिंस प्रवारोद और फम उड़ी चाह स네 किको झाल कि झाल इंदतार हैं झाल कर दो झाल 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 तो तू मान ही गया कि तू राजा है जी हाँ अगर कोशिश की तो धड़ से सर अलग कर दूँगा झाल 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 फित्त ऑं तु मान ही जहाँ लाच लाच क earning back लाच कर दो हाई आगा हाई एाँ एाँ जीजु, कौन हो तुम? मुंबई में बड़ा आदमी बनने गया था लेकिन बन गया एक टैक्सी ड्राइवर और एक दिन देख एक टैक्सी रुको रुको, स्टॉप पोलिस मेरे पीछे, गाड़ी सिधा चलो, चलो, चल्दी चलो, रियार चल्दी चलो, आगे से राइट, बस सिधे रुको, रुको, तुनो, कभी मेरे नेजर के सामने आए, मुझे पंगा लेने का कोई शौक नहीं, आप जैसे लोगों से दूर ही रहता हूं मैं जा, इतना लेट हुआ तो मैंने समझा की, पैसे गए हाथ से, मैं तेरे बाप की पैदाश नहीं हो बे, ए तेरी तो, उन लोगों ने हमें धोखा दिया, पुलिस को पहले से खबर किया था हमारे डील के बारे में, पुलिस पहुंच गए थी वहां पे, बाल-बाल बचके आ जा रहा हूं मैं, उस टेक्सी में मेरा बैग बदल गया, यह जूट बोल रहा है बॉस, बहुत अच्छा काम किया साब, आप मेरी बैग लेकर आ गए, ले देकर यही प्रापटी है मेरी, इसमें क्या है तु जानता है, कुछ भी हो मुझे क्या मतलो, मैंने तो उसे छुआ तक नहीं, चाहिए तो देख लीजी, मैंनत करके कुछ बनने आया था मुंबई में, लेकिन यह बन कर रहे गया, सुनो, नाम क्या है तुम्हारा, राज शेक, राजा, हमारे साथ काम करोगे, हमारे काम है थोड़ी सी बेइमानी है, लेकिन हम बेइमानी का काम भी बहुत इम मेरी इमानदारी से करते हैं, मेरी इमानदारी को देखकर, उन लोगोंने मुझे अपने ग्रूप में शामिल कर लिया, मैं बिना कुछ सोचे समझे, उनके साथ काम करने लगा, राजा कोदेते, शुक्रम है, खरीया को बेल और इरो धुम उनके साथ के त्ल कोदो है, हम dressed सी घुम इत पर दो चाह, पर गोड़िका, तेरी जगे तो छिनके चंद्रू बोस को अब तुम्हारी जरुवत नहीं है राजा करिला पाइंब सिहा ऑ Mayo मेंस coral ऑेंब से जरु़ेंगा today कर डाइंब से फिल्ट्रे की ज问 Around About You इ्नके में 50 घरी जर कर आप मामने क्कंछ्छ स्थ्ट्वड प्सायंननborg पिल्यास shẹँ मिद्ध्न कमिपल्च से ढम डिलिध्न उलिखे च Armed numbers į व है . भाई का जो ट्राइवर था सिकंदर, वो बाद में मेरा ट्राइवर पांगिया उसी वक्त, बंबई में बं धमाके हुए, जिससे मेरा दिल तेहल गया त्री ब्लास डिस्टर्ब दा इंडियन सिटी औफ मुंबई इस विस्पोर्ट में 35 लोग मारे गए हैं, तकरीबन 70 लोग कंभी रूप से घायल हुए हैं इस विस्पोर्ट ने व्यावसाई को भ्योग और व्यापारियों को बुरी तरह से प्रभावित किया है बाई और आतंकवादियों के बीच साठ काठ हैं, ऐसा केस फाइल करने की तैयारी शुरू की गई एंकाउंटर स्पेशलिस दया पाटेल अंटी टर्रिस्ट का चीफपन कर नियुक्त हुआ जनता की सुरक्षा के लिए कलेक्टर महिंद्र वर्मा को नियुक्त पिया गया सर इनके पीछे कौना ने ये पता करने के लिए उसको सिंधा पकड़ने पड़ेगा सर्थ प्रजा भाई मुम्मई ब्लास्ट में चंद्रू भी जुड़ा हुआ था और उसकी आतंकवादियों से सांठ गाठ है ये बात मुझे सिकंदर भाई ने बताई तो मुझे यकीन नहीं हुआ युए बढ़े प्रत्क टोपNew हाए foods हाए नहीं ब्रकोने है कमें करेंप़े ही ने चाहे है ша जा olduğा जीच पूलए लागो है रहाए आपादी... चाले आपा.. याटवे भीक्षा ल्डो.. बूछी… बूची..? जी.. शूर विद्धिया इसलिए इसलिए अरे शेखर तुम वो तो सुप्राइज मैं कहा करती थी ना शेखर के बारे में ओ अलो तर आपको चार्ज लेते हुए टीवी में देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा तुम यहां कहा रहते हो शेखर मेरा चोटा सा बिजनस है कौन सब्सक् नाई इस अंकल को जानती हो नाई यह मॉम्मी के गाउवाले हैं अपका नाम किया अनू शेखर कभी टाइम में ले तो हमारे घर आना जरू यह लग मेरा काल तो हम चलते हैं जी हां सर अपके साथ को सिक्यारिटी वागिरे नहीं है हमें भी प्राइवेसी की जरूरत होती है चलता हूँ जी सब्सक्राइब एसा जवाब नहीं मिला मुझे राजा चंद्रू के और हमारे धंदे में किसी से भी रिष्टे हो सकते हैं तुम्हारा उससे कोई लेना देना नहीं है तुम सिर्फ अपने काम से काम रखो जस्ट माइंड जा ओन बिजनस अंडर्सटेंड नया कलेक्टर सारी खबर तुम्ह इस दिन सिकंदर भाई की बेटी की साल गिरा थी तो मैं केक लेकर उनके घर चला गया बावी जी नमस्ते सिकंदर भाई है अंदर ही है देखो राजा भाई आए है एपी बर्स दे बेटा ये केक आपके लिए जब हम लोग आएंगे तब इसे काटेंगे ओके थांक्यू अंकर बिटा बस हम यूं गए और यूं आ जाएंगे फिर हम मिलकर से लिबरेक करेंगे कि कम बें नमस्ति मैंने सीधे कॉलेक्टर से मिलकर ये बात बताने का फैसला किया तो खुत सुरे सर कोलेक्टर साफ जब को मिलना चाहते हैं मैं उन्हीं से मिलने जा रहा हूँ चलिए अपने गाड़ी में चलते आच्छे मैं अबी आरो मा वेटी खाहा जारही है हम शॉपिंग के लिए जारें शॉपिंग करने अच्छ आ लिए मैं कि अनखर सब करना बेग, हां तुम क्या बिजनिस करते यह एक्सपोर्ट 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 इult काउन सा प्रॉडक्ट एक्सपोर्ट करते हुआ फरनीचर बगिर हम कि तुम्हारे बारे में मुझे पिद्या ने जतना बताया था मैं उतना ही जानता हूँ अफकोर्स एक हद तक में तुम्हारा रिस्पेक्ट भी करता हूँ वो कहती है छोटी उमर में ही शेकर मुंबई आ गया था यहां आकर उसने पढ़ाई लिखाए की और पहुत कुछ किया वगेरा वगेरा तुम्हारे बारे में उससे ज्यादा नहीं मालम राजा इस वक्त मेरी कस्टडी में है और वजय तुम्हें तो पता ही होगी न राजा कम लुक मी राजा मुंबई पॉलिटिन सिटी के चार आइडियल स्पॉर्ट का नजारा तुम इस वक्त देख रहे हो हमें इंफर्मेशन मिली है कि इन में से किसी एक जगह पर ब्लास्ट होने वाला है तेल मी देट तुम लोगों ने कहा बम फिट का रखा है बम? मैंने कोई बम नहीं लगा है राजा तुम इतने गरीब लोगों की जान के साथ क्यों खेलते हो? क्या चाहिए तुम्हें? पैसा? सर मैं कुछ नहीं जानता राजा प्लीज हमारे पास बिल्कुल भी वक्त नहीं है जो भी करना है जल्दी करना है पटेर उसे लेके आओ तिवारी इसी ने वो बॉम बनाया है इसी ने फोन किया है और इसी ने तुम्हारे हाथों में भी दिया है अब साब साब बताओ वो चम की लिए कागज में लिप्टा पैकेट तुमने कहा चुपा कर रखा है वहाँ सिकंदर भाई के घर पर भॉम रखा गया माई गॉड सर वो आतंकवादी कहां रहते हैं वो जगे मैं जानता हूं कर दो अच्ते हैं कर दो आदो नविटे तुमने के वहाँ अब आनाव गोगोटे आविए अब आनर फिल्सकानाव की के वाँ पाक्या अपने आपको सब पुलिस के आवाले करनो और जब के सब मारे जाओगे अबरीवान टेक पॉस्टान यॉर सरेंदे बाज पुलिस दोंट राइट वे इसकेब वी विल शूट अलो टर्न बेक वाट तुम्हारे पीछे वाली बिल्डिंग पर नजर गुमा कर देखो नो मेरी बच्चे को कुछ मत करना हमें बच कर निकलने के लिए गारी चाहिए पुलिसियाद चाल चलोगे तो तुम्हारी बेटी की खौपडी खोड़ दूगा मेरी बच्ची मुझे चाहिए मेरी बच्ची को वापस लियाँ मैं हाँ चोड़ती हू तुम्हारे सामने मैं मैं पुलिस कस्टड़ी मैं मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ प्लीज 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 आप आप बेटी, मेरी बच्ची को पष्पाखा ना? जोब बगए कर दो जोब बगए अट चक्षक आराा आराज़ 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 झाल खर पर झाला शेंस थान झाला, भ। ऐचले कि को अझाला, भ। झाले करा उ़头 कारां झाला, भाला, भ। झाले कांजस, रउन त शाला, झाला उसै भ। झाला, फफ़ दो करे दोस्त्त सांolds, नही को के उपीक सां... Krishna Vamsri has been arrested from his house in police attack. His wife and daughter were dead during this operation. Police suspect Vamsri is behind Mumbai terror attack. Main accused in Mumbai terror attack Raja was shot dead in a police encounter. The master brain behind the terrorist attack Raja was shot dead by police. And the gangman Chandru is absconding. Raja shot dead. सारी जनता यही समझ रही है कि राजा अब इस दुनिया में नहीं रहा मुंबई पुलिस के पुलिस रिकॉर्ड में कल जो पुलिस एंकाउंटर हुआ था उसमें राजा मारा गया और चंदरू बच निकला लेकिन मरने वाला आदमी राजा नहीं बलकि चंदरू है यह बात सिर्फ हम जानते हैं यू समझो कि बच्ची की जान बचाने के लिए यह एक ऐसान है लेकिन एक बात तुम दोबारा कभी भी यहां दिखाई मत देना शेखर कभी मुंबई में आया ही नहीं अपना गाँ छोड़कर वो कहीं नहीं गया यह बात यह फैल गया उस दिन चंदरू का नाम देकर मुझे फरार करवा दिया गया वहां से मैं चंदरू के घरवानों से मिलने गया उसके बाद चंदरू की बहन राधा मेरी घरवाली बन गई चंदरू और मेरे बीच क्या हुआ यह बात ना राधा को पता थी और ना ही उसके घरवानों इस डॉन का नाम तो मैंने सिर्फ सुना था आज पहली बार अपनी आँखों से सामनी देख रहा हूँ अगर भूल से भी मेरे मुझ से कुछ अनाप शनाप निकला हो तो आप उसे दिल से मत लगा ना मुझे माफ कर देना मैं कौन हूँ ये बाद सिर्फ तुम्हें पता है और किसी को पताना चले अलो राजा पहचान ही गए होगे के मैं वमशी बोलना हूँ कृष्णा वमशी तुम ही वो राजा हो ना ये साबित करने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी तुमसे एक छोटा सा काम है और तुम्हें आना होगा मेरे पास मैं कभी नहीं आऊंगा बीवी, बच्चे, फैमिली ये सब छोड़कर तो तुम्हारा आना बहुत मुश्किल होगा ना वैसे इस बोच को कम करने के लिए मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ तुम्हारी ससुराल के सामने एक खेती वाली जमीन है उधर 40 आदमी काम कर रहे हैं जिन में कुछ बिहारी हैं, कुछ बंगाली और उन में चार मेरे आदमी है जिस तरह सिकंदर की फैमिली को बरबाद किया था ना तेरी फैमिली को भी कर दूँगा चला, क्या हुआ? हमारे आदमियों में चार लोग उनके हैं अरे? रादा, रादा, वो लोग मार्केट गए हैं मार्केट गए हैं इसका कितना शेकर तुम कब आए बस अभी अभी कमीशनर से मिलने गये थे ना क्या हुआ उनकी तरफ से अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है यह चाहिए नहीं है ले लो नहीं वोग उनकी बड़िए लोग इसे अभी कमीशनर से एंभी कमीशनर से अभी कि वह उनकी मिलने अभी कमीशनर दुम्शनर से ले खाए इस वाए शेखर नज़र नहीं आ रहे जीचा जी अपने दोस्ते मिले गए हैं मम्मी अपको बता दोगा ठीक है कि अपको बता है राचा है कि राचाए राचा हाद से खाह थिलाचा हुँ राचा हुँ हैं यह वाला को क्या रोग मुद्थ? ठीक्व बाचा है मुद्थ? झाल परां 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 शेखर वहां क्या हुआ है नोटी-मोटी लड़ाई होगी चलो किसे की उससे हमें क्या लेना देना चलो घर चलते हैं कि कोची में कितने दिनों तक रहना है शेखर नया पंप है उसे सेट करने के लिए मुझे खुद रुपना पड़ेगा सब सेट होते ही आ जाओंगा चलो बाई गुडिया बाई पापा वंशी ने मुझसे कहा कि हमारे आदमियों में तीन-चार आदमी उसके मिले हुए मेरे आने तक इन लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी तुम्हारे सर है इनके शरीर पर खरोश डालने से पहले उन्हें मुझे मारना होगा ज्यादा बातें मत करो क्या जीजू आपको मु जादा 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 जाद झाल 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 बास के सामने कैसे बैठते हैं शायद भूल गया जल्दी बताईए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ दस साल पहले तुमार तुमारे दोस महिंदर वर्मा ने मेरे धंदों के साथ साथ मेरी पूरी फैमिली को खत्म कर दिया था याद है मुझे तुमसे उसका पुराना हिसाब सूच समीच चुकाना है बीते हुए दस साल हम लोग जेल में सिर्फ यही उमीद लेकर सड़ते रहे कलेक्टर से बदला चुकाना है यही मारा मकसद है आजकल कलेक्टर बहुत उची मुकाम के है वो इस वक्त तमिल लाड़ों में चीफ सेकर्टरी है अपनी बच्ची की शादी की तैयारी के लिए एक महने के लिए कोयमतूर आया है सेंट्रल मिनिस्ट्री से अच्छे तालुकात होने को वज़े से उसको मिल्ट्री प्रोडक्शन मिला है उसको जान से मारना है एक प्रोफेशनल किलर जो काम नहीं कर सकता है इसलिए काम तुम को करना है तुम दुनों में पूराना रेलेशन होनी को यसे तुम्हार लिए बहुत आसार तुम लोगों के इस वक्त दो ही दुश्मन है एक मैं दूसरा चीफ सेकरेटरी अगर मेरे हाथों चीफ सेकरेटरी को मरवाओगे और उनकी सिक्योरिटी फोर्स के हाथों मुझे मरवाओगे है अगर ब्रिल्लियंट के मुषा से बचके निकलना तो महारा जिम्मा होगा अगर मैंने नहीं किया तो तु करेगा क्योंकि तुम अपने परिवार से बहुत प्यार करते हैं कि अलेद गान उठाए हुए बर्सों गुजर के प्रैक्टिस कि यह बिना तू सही निशाना नहीं लेगा सकते इंडियन मिलिटरी की वहाँ पर सिक्यारिटी है चीफ सेक्रेटरी जिसके स्टाउस में ठहरे हैं वहाँ पर कोई हथियार लेकर नहीं जा सकता मैं खड़े-खड़े अरेस्ट हो जाऊंगे जो हथियार मुझे चाहिए उसका इंतजा मैं खुद करूँगा लेकिन एक बात याद रखना अगर मेरे परिवार को कुछ हुआ तो मौत के मूँ में चीफ सेक्रेटरी नहीं जाएगा रजा की बाचा रजा की बाचा रजा की बाचा 10 साल के बाद राजा राजा ही है once a king, is always a king कि एक देवाग राई कहा रिवा कि अन्याविक है यह प्रेश कंट अक्पार्श रे य। मैं रहन वाक्पोंत्थ आपइथर रहुण थिए नहीं कि एक नहीं है यह एक रेक हुआ यह उए नहीं है कि एक पुले मुटनी नहीं कि राजा आई नो हम लिटिमें आज कर आज कर आप नहीं है वो कल मैं जरह यहां हो वाँ आपने मुझे पैचान लिया बेलकुल तुम्हें कैसे बूल सकता हो कि उमीद नहीं थी कि तुमसे दोबारा मिलूंगा दस साल का लंबा समय पेट गया वैसे तुम काफी बदल गए हो विद्या बच्ची को बलाओ जी बेटी यह तो जैसे सर्प्राइज हो गया यहां तक कैसे पहुंचे तुम यहां एक बिजनस के सिरसले में आया था तब पता सब्सक्राइब नेक्स्ट वीक इसकी इंगेजमेंट है अशिर्वाद लबेटी हमारी सारी धन दौलत और पुश्य अब हमारी बेटी ही है हम किसी के कर्जदार हैं तो वो तुम हो ऐसी बात मत कीजिए सर सच तो यह कि मैं आपका कर्जदार हूं गलत रास्ते से हटा कर मु से कुछ नहीं बता कभी बताना भी मत वह गुजरा हुए चैप्टर है बच्ची के एंगेजमेंट तक तुम यहीं रहोगे न रहना ही पड़ेगा ठीक है मैं जाकर उनको लिया आता हूं तुम्हें जाने की जरूवत नहीं है तुम्हारे घर के पास कौन सा प्लिस्टेशन कोयम बटूर से शेखर के दोस्ट चीफ सेक्रेटरी हैं और उनके घर हमें तुरंट पहुचने के लिए कहां है कि पुलिस तो यहीं आ रही है हमें ले जाने के लिए हमें ले जाने के लिए वो सब मैं बाद में बताऊंगी पहले तुम तयार हो जाओ जल्दी आजाना मौसा जी मैं चलने के लिए तयार हूं कैसे हैं अगर आपको एतराज ना हो तो मैं जीप में बैठ जाओं राजा चीफ सेक्रेटरी को कैसे जानता है मेरे जीजू और चीफ सेक्रेटरी ने एक साथ हाईस के तयारी की थी मेरे जीजू तो हार गए लेकिन वो जीट गए ठीक है जा बैठ जा जी बिलकुल इधर बैठ जा नहीं आगे बैठ हूँगा यह परवाले यहां तक तो तुम्हारी दया से जान बची हुई है आगे भी रक्षा कर रहा है फिसका बैख लो और घंड यहां जो भाई प्रोड्पास जोका प्रोड्पास तो यह प्लेस नहीं में तो एक्रांदा तो नहीं प्लेसित को है कि कि अखु कर रहा है पापा नमस्ति नमस्ति गुडिया तुम जानती हूं यह लोग कौन है पापा यह आंकी हमाय स्कूल में चीफ गिस्ट बनकर आई थी ओ दुरगा बहुत ही प्यारी बच्ची बहुत अच्छा गाना गाती है जली अंदर चलकर बैठते हैं जाए क्या रहा है क्या रहा है काबू मेरा हूं हां एक्स्क्यूस में डिवास्पी पालोस पॉतन इस वेइटिंग वेटिंग वोड मोनिंग सर अब विदा गया है वो क्या है न मुस्से गलती हो गई थी और मैं गलास फैमी में पुरानी बातों को भूल जाए ना ये बात मैं नहीं जानता क्या बड़े ओफिसर आपसे जो कहेंगे आपको करना ही पड़ेगा वैसे आप मुझे नहीं जानते थे मैं सारी बातें अपने दिल में दबा कर रखता था कुछ भी नहीं बोलता आउसर मिलने पर कर्स चुका देता हूं वो भी सूथ समेथ आप जाईए सर फिर में लेंगे बहुत चांद राजा बोल रहा हूं या टेल में राजा तू सुरक्षित बहार निकल गया है क्या तुर्व मैं ही नहीं मेरी बीवी मेरी बच्ची सब सुरक्षित है क्या सोचा तुमने तुमारे डर से मैं काम करूंगा क्या मैं यहां उसे मारने नहीं, बचाने के लिए आया हूँ, तुम्हारे या तुम्हारे चम्चों का साया तक उस आदमी के खरीब भटकने तक नहीं दूगा मिस्टर कृष्णा वंशी जॉन टाइगर, पैसे के लिए उ कुछ भी करेगा, वो इस वक्त होटल ली मेरेडिन में है झाल झाल केश्षा केश्ष अपिस इम्हेंदर वर्मा और इस रचार सी । यह यह बिग लब लिग गैंट वाम कॉछ्छा भार्म लिख इपनि तोम्रो बेर और्शांग जार्मने मेंटर वर्मा स्ट राजा जा वी रोग आघ। हाँ, बोलिये सिकंदर भाई मॉंबई से एक इंफरमेशन है चीफ सेकरेटरी को मानने के लिए वंशी और शाह ने मिलकर एक प्रोफेशनल किलर का सुपारी दी है उसका नाम है जॉन टाइगर काफी खतरनाग है गो सो सगाई के फांक्शन पर जरा केरफुट रहना मुझे बार का पूरा फूटज दिखाऊ स्लो करना स्लो करना इसे अच्छी तरह चेक कर लेना ठीक है क्या हुआ शीकर क्या वात है क्या है क्या क्या है क्या है । लिण झाल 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 क्वाल बच्छा दिलाचा, बच्छा दिलाचा, बच्छा दिलाचा, क्या बात है शेकर? बच्छ नहीं सर, गुड़नाइट, गुड़नाइट, आप तो बड़े कमाल के निकले जिजू, या सफाई दिखाई आपने, गवा कौन है, मैं, मैं नहीं हूँ, राजा, मैं आपको एक खुशकबरी देना चाहता हूँ, तुम लोगों का भीजा हूँ, इंटरनेशनल प्रोफेशनल खिलर, जॉन टाइगर अभी 10 मिनिट पहले, चीफ सेकरेटरी के गैस्टाउस के पास मारा गया, उसके मृत शरीर को गैस्टाउस के ड्रेनेज में बहा दिया, यहां से ठीक पाच किलोमेटर साउट साइड जाएंगे वहां पर एक ड्रेनेज ब्लॉक है, बॉड़ी चाहिए तो वहां से कलेक्ट कर लो, गुड़ नाइट, फी ट्रीम्स, जीजू, आप सच में राजा है, राजाओं के राजा है, यहां, आपकी घड़ी, हाँ, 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 सर, येस, यो फाइल में साइन करना था, बताव कहां करना, मंदिर बंद होने से पहले मुझे वहां पहुशना है, सर कहां जा रहे है, उल देवता के मंदिर में, वो कहा है, शहर के बाहर 25 किलोमेटर के नहीं, सर, ऐसी बात मत कीजिए, दुश्मन बहुत है, मेरा कौन दुश्मन है, बहुत देर हो रही है, मुझे जाना होगा, अच्छा चलता हूँ, जी, सर मैं भी आपके साथ चलता हूँ, मंदिर, बच्पन में जब मैंने होच समभाला था ना, मेरी मा मुझे यहां लाया करती थी, तब किसी पंडित अगवान का नाम आते ही सबसे पहले कुल देउता की याद आती है, उस दिन जब मेरी बेटी की जान मुसिबत में थी, तब भी मैंने स्कूल देउता की ही प्रार्थना की थी, अब मेरी बेटी की शादी है, तो मैं सोचता हूँ, उसका प्रोग्राम भी यहीं पर करवाओं, यहाँ पर, लेकिन यह जगे सुरक्षित नहीं है, ऐसा क्यों कह रहे हो, यहाँ कोई मुझे गोली मार देगा क्या, मैंने अपनी जिन्दगी में, आज तक कभी किसी के साथ ना इंसाफी नहीं किये, अगर किसी को कोई तकलिप पहुँची भी है, तो वो सरकारी कामकाज से, सरकार हमें हुक्म देती है हम तो हुक्म की तामिल करते हैं सही है भगवान की दया से मेरी जिंदगी में कोई कमी है तो वो है दुश्मनों की आजिगंदर भाई क्रिश्न वन्षी कोई मतूर पहुंच गया है होटल सिटी पार्क में ठैरा हुआ है भाई कोई बहुत बड़ी गड़बड लग रही है परना वो खुद यहां नहीं आता अपना खयाल रखना टेक है राधा राधा वो जब बाहर जला गया बाहर का? वो लोग तो शोपिंग करने के लिए गया है इदर यह देखो अरे जीजू का फोन हाँ जीजू हम लोग इस वक्त मॉल में है मैं जरा भी अकल है के नहीं मैंने कितनी बार समझाया है मेरा मतलब बहर मत जाना समझते ही नहीं हो तुम लोग मैं साथ में आया हूँ ना जीजू आप टेंशन मतलो मैं सब को सही सलामत घर ले आऊँगा तुम लोग बहर ही रुको मैं बस आई रहा हूँ जी जी आवाज निकाला तो कोली मार दूँगा सिर्फ तुम कोई नहीं तुमारे साथ जो आये हैं न उनको भी उड़ा दूँगा चुप चाप चल उधर देख चल राजा को फोन कर अनिल बोरो जीजु यहां लफड़ा हो क्या इन लोग ने हमें कवर कर लिया है हमें बचा लो जीजु क्रिश्णा वंशी सर मेरे परिवार को कुछ मत करना सर वो मेरे लिए सब कुछ है आपके लिए मैं कुछ भी करूँगा तेरी फैमिली को तो मैं छोड़ी दूँगा लेकिन उससे पहले मुझे तेरे चीफ सेक्रेटरी की जान चाहिए वो इस वाद गैस्षा उसमें अकेला ही है ना वक बहुत कम है ए सब्हादा लेकिन उस्तव हुटबगा ए स्कारी दूआ को मुझे तेरे रचज़ी गैस्वेक मुझे प्रिए य önज़ी थे स्वेश्यारी 6 ए स्कारील्स क्वेक्न भbon आझार के लिए आझार के लिए घुटे घुटे अरे तुम अचानक कहां चले गए थे क्या बात है शिकर जब मैंने आपसे कहा कि आपके दुश्मन है तो आपने यकिन नहीं किया क्रिश्णा वंसी और उसके साथ ही उने जेल से निकलने के बाद आपको मारने के लिए मुझे चुना मैं यहां आपसे मिलने नहीं आया बलकि मारने आया मेरे बीवी बच्चों को मारते कई यह धमकी देकर आपको मारने के जिम्मेदारी मुझे सौपी है सर मेरे बीवी बच्चे यहां सुरक्षित रहेंगे यही सोच कर आपको बजाने का इरादा किया लेकिन अभी मेरे बीवी बच्चे आपके बीवी बच्चे उन लोगों की कस्टडी में मैं कुछ नहीं कर सकता खून खराबे की जिन्दगी से आपने मुझे बाहर निकाल एक नई सिंदगी ती आज मेरा परिवार है सिर्फ आपकी वज़ा से मैं किसको बचाओं अपनी जान से ज्यादा चाहने वाले परिवार को या फिर आपको जो मेरे लिए भगवान समाने आप ही बताइए सर्थ मैं क्या करूँ जैसे तू अपने परिवार को जान से ज्यादा चाहता है, वैसे ही मैं तुम्हें चाहता हूँ उन्हें फोन करके कहो, मुझे जिन्दा उनके हवाले कर रहे हो, और वो मुझे मारे क्या चीज सेक्रेटरी मारा गया, नहीं, मैं उन्हें मार नहीं सकता, आप जगे बताइए, मैं उन्हें बहां लेकर आता हूँ ठीक है, शाह तुझे फोन करेगा, ओके अलो खांदान को हमले कर जाएंगे, समझा? झालन को हमले कुछा उन्हें सेक्रेटरी रह भी जाएंगे जाएंगे, अलो झालन को हमले को हमले को हमारा टुझे आता हूँ झाल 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 सत्या सत्या वंसी साब को फोन लगाओ वो आने वाले थे अभी तक क्यों नहीं आये झाल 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 कर दो! लाज दिना जाज दिमाग पर ज्यादा जोर मत दो यह तुम्हारे बॉस का ही फोन है वमसी सर आपका भी फोन नहीं उठाएंगे वमसी सर ब्रिटिश क्लब में एक घंटे में पॉँचेंगे यह तुम्ही ने कहा था याद है न? सर बहुत जीली है अगर आप जिन्दा रहें तो मेरी जिन्दगी का सुकुन छेंजाएगा चा अब आपको फोन की जरूरत नहीं है तो में उपर बेजने का बीड़ा सिकंदर भाई ने उठाया है परिवार का बदला लेना चाहते है तो चाहते है प्रूज ड्रूब अरूङ। कलिए! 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 चाप्तिया! कलिए! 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 कि में सकती हुआ है आफ लाइ प्रबजाष भी एा आफ आफ लाइ आफ अ, यूज डिए लाइए अडिंगर आफ छिए एहा आफ लाइए झाल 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 इस दिन मैंने इमानदारी दिखाई थी लेकिन मेरे इमानदारी का तुम लोगों ने फाइदा उठाया था लेकिन आज मेरे इमानदारी मेरे देश के प्रती है मेरे परिवार के प्रती तुम में से कोई भी जिन्दा बज गया तो मेरे परिवार के लिए या सर के लिए खत्रा बना रहेगा इसलिए वंसी साब का साथ देने तुझे मैं उसके पास भिजवा देता हूँ भूटो यान आपके पुराने दुश्मन आपको चोड़ पहुँचा रहे थे तो आपकी सिक्योरिटी ने उन्हें गोलियों से भून डाला केस क्लोज़ पर गया जीजू हमारे केदार को बाहर कुछ लूग मार रहें जाकर देखो ना सबक सिखा दो उन्हें क्या हुआ यह उनका आपस का लफड़ा है हम सरदर्द क्यों ले जो जैसा करेगा वैसा भरेगा उस दिन तो तुमने इनकी यही एक बुरी आदत है जहां मार पीठ होती है वो उस एरिया में जाते तक नहीं क्यूकर मूदरेजाद टो जाद़ उस्ती का लगपस मुझ खर षुमने लेटा किरलों इनक здорово कि मुझा लगते वीवादा इनका वायोटाएग